आए है है हुआ फ्रेंट आज हम डिस्कूस करेंगे शॉत शॉट टेस्ट आश्ट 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 की टेस्टिंग और अपन शर्कूस किया थे हैं तो अगर आपना वीडियो नहीं देखा तो आप मैंने डिस्किप्शन लिंक डाल दी है आप वहां से जाके देख सकते हैं वीडियो को तो आज हम इस वीडियो में शॉट सर्ट के बारे में डिसकस करेंगे कि इस तरह से इस टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है तो इससे पहले अगर आपने वीडियो अप्लोड करें उसकी सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें चलिए शुरू करते हैं हिए है टिए तेर्ट स्फ़र्मर इसमें बेशिकलि होता है यहां फीघ्र में उन्सके इक प्रक्राइल होलेतेन जोह ऋसको उन्हें शार्ट सरट कर दिया है और यह उसका equivalent circuit diagram है तो इस टेस्ट में हम क्या करते हैं पहले आपको वर्किंग बताना फिर से कुछ important point के बारे में discuss करते हैं तो इसमें क्या करते हैं कि जैसे हमें transformer की short circuit test को जानना होता है कि इसमें मतलब testing में बात किये कि इसे सब्सक्राइब करते हैं तो इसमें क्या है कि यहां पर हम करनी होती है तो हम secondary side यानि low voltage side को short circuit कर देते हैं high voltage side में सारे measuring device लगा कर पर अपना testing perform करते हैं तो इसमें यहां एक auto transformer लगा होता है तो इसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं जो अपलाइब voltage होती है हमारी उसको हम zero से लेके vary करते हैं जीरो से बढ़ाते हैं और जीरो से बढ़ाते हैं और rated voltage इसे हमारा ट्रांसफर्मर में तू थर्टी वोल्ट रेटेड वोल्टेज है तो हम कि उस रेटेड वोल्टेज की दो से या बारा परसेंट के बीच में हम वोल्टेज को वैरी कराते हैं और इसी इतने वैरियेशन के अंदर ही transformer में circulating current flow होने लगती है मतलब ट्रांसफर्मर की जो कोप्र लास फैसाइल, कॉपर लास उसको यह मेजर कर लेता है तो इसमें इंपोर्टेंट पॉइंट से इसमें क्या है इसकी मतलब टेस्टिंग इस अपसाही वेल्यू को रिकॉड कर लेते हैं एमेटर में with कि हम इसके इंपॉट्ट पॉइंट में कि होता है कि यहां पे चौहम alle कोने इसे चौहने के ठ्ता है हाइउद साइड को सब्सक्राइए नहीं करते है हाइई भॉलटज साइड को कर एकृम गॉर्च कर रहे हैं तो उससे प्राब्लम आती है मतलब यहाँ पर सब्सक्राइब होने की आशंका रहती है इसलिए लोग साइड को ही चण tel करते हैं और जो हमारे सारे मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट लगे होते हैं ता मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट और प्लेज ऑन हाई वोल्टेज साइड यानि जितने भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट लगे होते हैं वो सारे के सारे हाई वोल्टेज साइड में ही लगे होते हैं जैसे कि य है ? पॉलटर को adjust करते हैं कि इससे की लिए ट्रांसफोर्मर में ट्रांसवमर के प्राइमेरी सेयड में रेटेड्र करेंट फ्लो होने लगती है या कि प्राइमर बोले तो राइटे इसके कारण इंडेक्शन होता है और इसके सेंटरी सैड में सेम वैल्यू की रेटेट करेट फ्लो होने लगती है सेंटरी सैड में और इसमें जो होता है प्राइमरी mmf is almost equal to the secondary mmf मलब जो हमारा primary mmf n1 i1 होता है यह secondary mmf n1 i2 के इकवल होता है और इसलिए मदलब इसके इकवल होने के कारण रही हाइव वोल्टेज वैंडिंग में जो रेटेट करेंट फ्लो होती है उसी कारण लोग वोल्टेज ट्वैंडिंग में भी करेंट फ्लो होने लगती है अब दप्राइमरी वॉल्टेज आफ 2% to 12% आफ इस कि लगण से प्रैमरी वोल्टेज़ का दो से बारा पर्सेंट की बीच ही मद्द इतना हम अप्लाई करते हैं जिससे की हमारे ट्रांस्वर्मर के प्रैमरी और सेकेंटरी वांडिंग में सर्कुलेटेड रेटेड करेंट फुलो होने लग जाती है कि और जो वाट मेटर होता है नेक्स पॉइंट है यह रिकॉर्ड करता है सिर्फ YO MIG LAWS को यह को मेजर नहीं करता है मनलAS हमने उप सर्किट Test के पढ़ा था वहां पर जो हमारा टेस्ट में हम्हारा टेस्टिंग में वहां पर रहा कुरला को कहाले मेजर करता यहां यहां पर क्या है कि यहां पर को मिट्र में परम्लाउस को नहीं करेगा ऐसा क्यों है क्योंकि उसकों जो को रह्ते बार्य ठीद्वट रहता है है तो उस हिसाब सेम जो होता है ये कवार फ्लक्स के स्क्वार के प्रपोश्णल होता है कि जास्तना व्ल्टे बोल्टेज अब में जब कवे होता है इस होता है लोग कम होता है मना हमें कन गलेटर्च सब्सक्राइब करती है तो इसी तरह इस टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लिस लाइक करें शेर करें